अबैसिंग के पुत्र है और तो दीवाल के पड़ पुत्र है तो सर क्यों आना पढ़ रहा है राजने टिक डलन के लोगों को इक पना दरा दर्म एंफिरा लुपकर को खालना नीए हूं किसान के नारे से आए हैं कि सबसे पहले अगर हम आए तो कुछ किसान हैं और किसान ना हुटन होने के नाते हमारा फर्ज बनता है कि अपने भाईओं के साथ खड़े रहे हैं एक तिका सवाल किया यह सिवा सिर्फ आज आप आपने ट्राली करी और फिर चले गए फिर कभी मेरा बोरिया बिस्तरा भी यहीं पर है मेरा दूसरा ट्राला जिसमें बिस्तर लगए वो भी जाके देख लिए हो यहीं रुकावा हो और यहीं पर ही रहूंगा जैसे कि मैंने बोला मेरा राजनितिक मकसद नहीं है कोई मेरे को या बुलाए ना बुलाए कहे ना कहे सबसे कि आपके परिवार की कुछ लोग इस ताइन पर बीजेपी के साथ अलाइंस में हैं और बो लोग मतलब यह मान लिजे कि इन किर्सिक अनुनों के पक्स में खड़े नजर आ रहें आज भी उनका बेयान आया था तो यह क्या मतलब हुआ एक ही परिवार के लोग समर्थन में है वे ल跟你 अलग है आएं अलग राच अनिया उन्होन ने अपने अलग मंजल बनाई है उन्होंने अलग दुनिया बनाई है वो इस में राजी है हमारा मन निमानता हम यहां पर है है सीधी लिटाइग उनki ठीक लेए नियार रहे ही थो नहीं जब नमना तो पिर न्यार ही हो लि मेरी पुरानी वीडियो कार्ट की देख लेना जी हम पहले दिन से इसके विरोध में है और जबते के कानून वापिस नहीं जाते हम यहीं रहेंगे और इसका विरोध करेंगे तो यह लगातार जारी रहेगी या फिर आज इतना ही वर गिन्नू तो मैं इतने लाए हूँ अबैसिंग के बेटे और देविलाल के पड़पोते जो की किसान जो अंदोलन है जो साजापुर मोर्चा है वहां पर देखे गए हैं और खिन्नू लेकर आए अपने खेट से क्लेम कर रहे हैं ट्रेक्ट ट्रेक्ट रिचला कर लेकर आए हैं आगे की अपडेट्स के लिए आप देखे रहे हैं जन्बत